Hi guys, welcome back to the video. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 17,000 के रेंज में आने वाले कुछ बेस्ट 5G smartphone के बारे में। इस रेंज में भी बहुत सारे 5G phone available है, लेकिन मैंने आपको उन्हीं स्मार्टफोन के बारे में बताया है जो कि अपने प्राइस के हिसाब से वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। तो काफ़ी रिसर्च, रिव्यूज़ और एनालिसिस के बाद हमने आपको बताया है top 5 best 5G smartphone जो कि आपको मिलेगा 17,000 के आसपास। इन पांचों स्मार्टफोन के अंदर बहुत ही कमाल के फीचर्स देखने को मिल जाएगा, जैसे कि 120 हर्ट्ज वाला एमोलेड Curved Display देखने को मिल जाएगा, वो भी 17,000 के नीचे। पावरफुल 5G chipset लगा होगा जिससे आप कमाल की गेमिंग कर सकते हैं। 108 मेगापिक्सल वाला कैमरा सेटअप और बड़ी बैटरी एंड फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट तो होगा ही सभी फ़ोन के अंदर। तो फुल्ली फीचर्स लोडेड होने वाला है ये पांचों ही फ़ोन। ऐसे में अगर आपको बजट 17,000 के आसपास है और आप अपने लिए कोई सा एक बेस्ट 5G phone bye करने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिए। और हाँ, आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो इसलिए हमने इन पांचों स्मार्टफोन को ओवरऑल स्पेसिफिकेशन के बेसिस पर रैंकिंग किया है। हाँ, आपके हिसाब से अलग रैंकिंग हो सकती है। खैर, हम शुरू करेंगे लास्ट के नंबर से, नंबर 5 से। एंड नंबर 5 पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये फ़ोन परफॉर्मेंस वाइज बहुत ही ज़बरदस्त है। वैसे देखा जाए तो ऑलराउंडर पैकेज है। इस फोन का नाम है vivo t3x 5G या फिर iQOO z9x 5G। ये दोनों फ़ोन बिल्कुल सेम है। iQOO वाला अमेजन पर मिलेगा और वीवो का फ्लिपकार्ट पर। तो दोनों में से आपको जो भी सही लगता है उसे कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर हम t3x 5G के बारे में बात करेंगे, तो चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट कर लेते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज अच्छा रहेगा, ऑल्दो कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। एट एम एम की थिकनेस एंड 199 ग्राम वेट है एंड IP64 की रेटिंग दी गई है। तो overall design and build quality काफ़ी सही है। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलता है जिसके आउटपुट सही है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन है। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 14 मिलता है based on Funtouch OS 14 and two plus three years का एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा फ्यूचर के अंदर। वीवो का खुद का डायलर मिलता है, मतलब चुपके से कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके साथ ही कुछ मेन फीचर्स के बारे में बात करें तो 6000 मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी दी गई है जो कि सपोर्ट करती है 44 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को। एक दिन से ज़्यादा का बैटरी बैकअप दे देगा ये फ़ोन आपको। डिस्प्ले की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.72 इंचेस की full H D plus I P S display जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है और 1000 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले वाइज अच्छा रहेगा। स्टीरियो स्पीकर है तो मूवीज वगैरह देखने के लिए भी सही है। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और ये डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है। इस कैमरे से फुल एचडी में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओवरऑल इस फोन का जो मेन कैमरा है वो लगभग ठीक ठाक परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। डिटेलिंग वगैरह सही से कैप्चर कर लेता है। लो लाइट में थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की जरूरत है।
खैर परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में हमें मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन वाला फाइव जी चिपसेट। ये एक न्यू चिपसेट है जो कि फोर एन एम पर बना हुआ है। लगभग साढ़े पाँच लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। सो नॉर्मल यूज में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। चिपसेट को अच्छे से ऑप्टिमाइज कर रखा है वीवो ने। अच्छी खासी गेमिंग वगैरह भी कर पाएंगे इस फोन से। कनेक्टिविटी के लिए आठ फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.1 वर्जन का सपोर्ट है। प्राइसिंग की बात करें तो चार एक सौ अट्ठाईस के लिए साढ़े तेरह हज़ार रुपये हैं और छः एक सौ अट्ठाईस के लिए पंद्रह हज़ार रुपये है। पर्सनली मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा एटलीस्ट छः जी बी रैम वाला लेना, जो भी फ़ोन लेना। तो अगर आपको एक परफॉर्मेंस एंड के स्मार्टफोन चाहिए और बैटरी और कैमरा भी सही हो तो इस फोन के साथ आप जा सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। वहीं बात करें फोर्थ नंबर के स्मार्टफोन के बारे में तो नंबर फोर पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है इस फोन का डिज़ाइन बहुत ही अच्छा रहेगा। वीगन लेदर डिज़ाइन मिलता है। वैसे बाकी के फीचर्स भी सही है। जी हाँ, इस फोन का नाम है Realme twelve five G। Recently launch हुआ है ये फोन भी। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज प्रीमियम रहेगा ये फोन। सिर्फ 7.7 mm की थिकनेस है, मतलब पतला फोन है ये एंड 186 ग्राम वेट है। साथ में ही I P fifty four की रेटिंग भी मिल जाती है। Overall design and build quality अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है जिसकी आउटपुट अच्छी है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है। बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 14 मिलता है बेस्ड ऑन Realme UI 5.0 और फ्यूचर में टू प्लस थ्री इयर्स का एंड्रॉइड अपडेट भी दिया जाएगा। और प्ले स्टोर से ओ डायलर डाउनलोड करके चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं इस फोन के अंदर। चलिए अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 5000 मिली एम्पियर की बैटरी दी गई है और साथ में ही 45 वोल्ट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। नॉर्मल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप आसानी से मिल जाएगा। डिस्प्ले की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.72 इंचेस की full H D plus I P S display जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड अप टू 950 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो ओवरऑल डिस्प्ले वाइज अच्छा रहेगा। एमोलेड पैनल तो नहीं है लेकिन स्टीरियो स्पीकर है एंड काफी ब्राइट भी है, तो कंटेंट वॉचिंग के लिए भी सही है। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 108 मेगापिक्सल का है, सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है और ये डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 8 मेगापिक्सल का कैमरा है, इस कैमरे से भी फुल एचडी में 30 एफपीएस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो इस फोन का मेन कैमरा काफी अच्छे से परफॉर्म कर लेता है। डे टू डे यूज के लिए कैमरा अच्छा रहेगा। वैसे अल्ट्रा वाइड लेंस होता तो और भी अच्छा रहता। खैर परफॉर्मेंस की बात कर लेते हैं तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 वाला plus five G chipset, six N M base processor है, 4 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। साथ में ही U F S two point two वाला स्टोरेज और L P D D R four X वाला रैम है। सो नॉर्मल यूज में परफॉर्मेंस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। मीडियम लेवल की गेमिंग वगैरह कर सकते हैं प्राइस के हिसाब से।
कनेक्टिविटी की बात कर लेते हैं तो नौ फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट करता है ये फोन, फोर जी प्लस का सपोर्ट अवेलेबल है, डुअल बैंड वाईफाई दिया गया है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है। प्राइस की बात करें तो सिक्स वन ट्वेंटी एट के लिए सेवनटीन थाउजेंड रुपीज है, लेकिन जैसे आप बाय नाउ पर क्लिक करोगे तो इस फोन का प्राइस पंद्रह हजार के आसपास हो जाएगा। कुल मिलाकर दो हजार का कूपन दिया गया है और बैंक डिस्काउंट तो होगा ही अलग से। तो सत्रह हजार के आसपास तो ये फोन थोड़ा सा ओवर प्राइस रहेगा, लेकिन पंद्रह हजार के आसपास मिलता है तो चेकआउट कर सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। बात करें तीसरे नंबर के स्मार्टफोन के बारे में तो नंबर थ्री पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये एक परफेक्टली बैलेंस स्मार्टफोन है दोस्तों। मैं बात कर रहा हूँ OnePlus Nord C E three Lite five G के बारे में। पहले इस फोन का प्राइस ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास था, लेकिन अभी आपको सत्रह हज़ार के आसपास मिल जाएगा। एंड इस प्राइस पॉइंट पर देखोगे तो अच्छा फोन है, स्पेशली वन प्लस की ब्रांडिंग मिल जाती है और फोन भी ठीक है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज अच्छा रहने वाला है, कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है, 8.3 mm की थिकनेस एंड 195 ग्राम वेट है। Overall design and build quality अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो इस फोन में आपको मिलता है dual stereo speaker and speaker की आउटपुट अच्छी है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन दिया गया है, मतलब दो फाइव जी सिम या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। और बायोमेट्रिक के लिए साइड फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android thirteen के साथ आता है ये phone, based on Oxygen OS 13.1। इस फोन को टू इयर्स तक मेजर एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड थ्री इयर्स तक सिक्योरिटी पैच अपडेट। अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 5000 मिली एम्पेयर की बड़ी बैटरी लगी हुई है और साथ में ही 67 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। नॉर्मल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगा ये फोन आपको। डिस्प्ले की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.72 इंचेस की full H D plus I P S display. तो जी हाँ, एमोलेड डिस्प्ले नहीं है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है, 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड अप टू 680 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले वाइज ठीक ठाक रहेगा या फिर डिसेंट टाइप का कह सकते हो। फिलहाल 18 से 20 हज़ार में आपको एमोलेड डिस्प्ले वाला फोन मिल जाएगा, जबकि इस फोन में आईपीएस डिस्प्ले लगा हुआ है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, लेकिन अच्छी बात यह है कि स्टीरियो स्पीकर लगा हुआ है तो कंटेंट वॉचिंग के लिए ठीक ठाक रहेगा। कैमरा की बात करोगे तो पीछे की तरफ तीन कैमरा है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 108 मेगापिक्सल का है। इसके साथ ही दो और कैमरा मिल जाएगा टू टू मेगापिक्सल का, जो कि मैक्रो और डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से टेन एटी पी में थर्टी एफ एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा है, इस कैमरे से भी फुल एच डी में थर्टी एफ एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। ओवरऑल इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहेगा, मतलब अच्छे लाइटिंग कंडीशन में डिसेंट टाइप का परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। यूँ मानकर चलिए कैमरा काम चला ही रहेगा। वही बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो इस फोन में लगा हुआ है स्नैपड्रैगन 695 वाला 5G chipset, जो कि सिक्स एन एम पर बना हुआ है। चार लाख से ऊपर अंतुतु स्कोर आता है। इसके अलावा U F S two point two वाला storage and L P D D R four X वाला रैम है। तो नॉर्मल यूजेस में परफॉर्मेंस आपको इशू नहीं होगा। मीडियम और कैजुअल लेवल की गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। कनेक्टिविटी की बात करें तो तेरह फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट करता है फोन, फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.1 वर्जन का सपोर्ट है। बात करें प्राइस के बारे में तो फिलहाल आठ एक सौ अट्ठाईस के लिए लगभग अठारह हज़ार रुपये हैं। इसके साथ ही हज़ार से दो हज़ार का बैंक डिस्काउंट वगैरह भी मिल जाएगा आपको। तो प्राइस के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये एक डिसेंट ऑप्शन है, चेकआउट कर सकते हैं अगर आपको वन प्लस का फ़ोन चाहिए, वो भी अठारह से बीस हज़ार के बीच में। तो ये रहे प्रोज एंड कॉन्स।
बात करते हैं सेकंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में। तो नंबर टू पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये एक ट्रूली Allrounder Phone है। जी हाँ, इस फोन का नाम है Realme p1 5G। ये फ़ोन भी रिसेंटली लॉन्च हुआ है। चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं इस फोन के बारे में भी। स्टार्ट कर लेते हैं डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिज़ाइन वाइज काफ़ी प्रीमियम रहेगा, हालांकि कंप्लीट प्लास्टिक बिल्ड पर बना हुआ है। एट एम एम की थिकनेस एंड 188 ग्राम वेट है। इसके अलावा I P fifty four की रेटिंग भी मिल जाती है। तो overall design and build quality अच्छा रहेगा। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है जिसकी आउटपुट काफ़ी अच्छी है। हाइब्रिड सिम स्लॉट का ऑप्शन मिलता है। अच्छी बात यह है कि बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 14 मिलता है based on Realme UI 5.0। Future में टू प्लस थ्री ईयर्स का एंड्रॉइड अपडेट मिलेगा एंड प्ले स्टोर से ओ डायलर डाउनलोड करके चुपके से कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं इस फोन से भी। अब बात कर लेते हैं कुछ मेन फीचर्स के बारे में। तो 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी है जो कि सपोर्ट करती है 45 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को। नॉर्मल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगा ये फ़ोन आपको। डिस्प्ले की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है 6.67 इंचेस की full H D plus super AMOLED display जो कि 120 ट्वेंटी एच रिफ्रेश रेट के साथ आता है। 240 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड अप टू 2000 नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो ब्राइटनेस आपको बिल्कुल भी इशू नहीं होगा। ओवरऑल डिस्प्ले वाइज बहुत ही अच्छा रहेगा। पैनल की क्वालिटी अच्छी है एंड काफ़ी ब्राइट भी डिस्प्ले है। वैसे कैमरा की बात करें तो बैक साइड में दो कैमरा मिलता है जिसमें से प्राइमरी सेंसर 50 मेगापिक्सल का है और सेकंड कैमरा 2 मेगापिक्सल का है जो कि डेप्थ कैमरा है। रियर कैमरे से 4K में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी है। इस कैमरे से फुल एच डी में 30 एफ पी एस तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओवरऑल इस फोन का कैमरा परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। डे लाइट में तो अच्छे से परफॉर्म कर ही लेता है, इवन लो लाइट में भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। वहीं परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 वाला 5G chipset. अब ये 15,000 के नीचे सबसे पावरफुल चिपसेट है। सिक्स एन एम पर बना हुआ है, लगभग 6 लाख के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। इसके अलावा U F S 3.1 वाला स्टोरेज मिलता है and L P D D R four X वाला रैम है। सो मल्टीटास्किंग में भी ये फ़ोन अच्छा रहने वाला है। ओवरऑल परफॉर्मेंस वाइज बहुत ही अच्छा रहेगा। डे टू डे यूज में कोई लैग और जिटरिंग इशू देखने को नहीं मिलता है। आराम से हाई सेटिंग में गेमिंग वगैरह भी कर सकते हैं। BGMI में 60 एफ पी एस तक गेमिंग कर पाएंगे। कनेक्टिविटी की बात करें तो सात फाइव जी बैंड्स का सपोर्ट दिया गया है, फोर जी प्लस का सपोर्ट है, डुअल बैंड वाईफाई आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है। बात करें प्राइस के बारे में तो छः एक सौ अट्ठाईस के लिए लगभग सोलह हज़ार रुपये हैं और हज़ार रुपये तक का बैंक डिस्काउंट वगैरह भी मिल जाएगा। तो पंद्रह से सोलह हज़ार के आसपास देखा जाए तो बहुत ही कमाल का फ़ोन है, चेकआउट कर सकते हैं। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। वक्त आ गया है अपने लास्ट स्मार्टफोन के बारे में बात करने का। तो नंबर वन पर जो हमने स्मार्टफोन रखा है ये भी एक value for money 5G phone है। खैर इस फोन का नाम है लावा ब्लेज कर्व 5G।
रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है ये फोन। क्या कुछ फीचर्स मिलता है, चलिए जल्दी से डिटेल में जानते हैं। स्टार्ट करते हैं डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी से। तो डिजाइन वाइज अच्छा रहने वाला है। बैक पैनल ग्लास से बना हुआ है। 8.8 mm की थिकनेस एंड 189 ग्राम वेट है। Overall design and build quality अच्छा रहेगा, दिखने में प्रीमियम लगता है। कुछ बेसिक फीचर्स के बारे में बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है जिसकी आउटपुट अच्छी है। इस फोन में आप दो 5G सिम लगा सकते हैं, लेकिन SD कार्ड नहीं लगा पाएंगे। बायोमेट्रिक के लिए इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है। Out of the box Android 13 मिलता है विद नियर स्टॉक एंड्रॉइड, तो सॉफ्टवेयर नीट एंड क्लीन रहेगा। ऑल्सो लावा ने प्रॉमिस किया है इस फोन को टू प्लस थ्री ईयर्स का एंड्रॉइड अपडेट भी मिलेगा। और हाँ, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी मिल जाएगा, मतलब चुपके से कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब जानते हैं कुछ मेन फीचर्स। तो 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी लगी हुई है जो कि सपोर्ट करती है 33 वाट फास्ट चार्जिंग को। नॉर्मल यूज में एक दिन का बैटरी बैकअप आसानी से दे देगा। बात करें डिस्प्ले के बारे में, जो कि इस फोन का सबसे बेस्ट पार्ट है मेरे हिसाब से। जी हाँ, इस फोन में लगा हुआ है 6.67 इंचेस की full HD plus super AMOLED display और ये एक कर्व पैनल है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट दिया गया है, 360 हर्ट्ज की टच सैम्पलिंग रेट है एंड अप टू 800 नीट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। ओवरऑल डिस्प्ले वाइज अच्छा रहने वाला है। कर्व पैनल होने की वजह से साइड के बेजल्स वगैरह ना के बराबर है। बाकी स्टीरियो स्पीकर तो है ही, तो कंटेंट वॉचिंग के लिए भी सही है। कैमरा की बात करें तो बैक साइड में तीन कैमरा लगा हुआ है, जिसमें से प्राइमरी सेंसर 64 मेगापिक्सल का है और ये सोनी का सेंसर है। सेकंड कैमरा 8 मेगापिक्सल का है और ये अल्ट्रा वाइड लेंस है, साथ में ही 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस भी है। रियर कैमरे से 4K में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। आगे की तरफ 32 मेगापिक्सल की सेल्फी है। इस कैमरे से फुल एचडी में 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ओवरऑल इस फोन का जो मेन कैमरा है वो लगभग ठीक ठाक परफॉर्मेंस निकाल कर दे देता है। कैमरा परफॉर्मेंस डिसेंट टाइप का या फिर अबव एवरेज टाइप का रहने वाला है। परफॉर्मेंस के लिए इस फोन में लगा हुआ है मीडियाटेक डायमेंसिटी 7050 वाला 5G chipset, 6 नैनोमीटर पर बना हुआ है। 5,80,000 के आसपास अंतुतु स्कोर आता है। अच्छी बात यह है कि UFS 3.1 वाला स्टोरेज एंड LPDDR5 वाला रैम टाइप मिलता है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस वाइज काफ़ी अच्छा रहने वाला है। नॉर्मल यूज में कोई लैग और जिटरिंग इशू देखने को नहीं मिलेगा। आराम से अच्छी खासी गेमिंग वगैरह भी करा देगा ये फोन आपको। कनेक्टिविटी की बात कर लेते हैं तो आठ 5G बैंड्स को सपोर्ट करता है ये फोन। 4G प्लस का सपोर्ट अवेलेबल है। वाईफाई 6 आता है, वाईफाई कॉलिंग है एंड ब्लूटूथ 5.2 वर्जन का सपोर्ट है। फाइनली बात करें प्राइस के बारे में तो eight G B RAM and one twenty eight G B storage के लिए एटीन थाउजेंड रुपीज़ है। साथ में ही थोड़ी बहुत बैंक डिस्काउंट वगैरह भी मिल जाएगा। बेस्ट वाली लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये रहे प्रोज एंड कॉन्स। तो दोस्तों यही थे top five best 5G phone जो कि आपको मिलेगा सत्रह हज़ार के आसपास। प्राइस हमेशा ऊपर नीचे होती रहती है, तो इस बात का ध्यान रख सकते हैं। कुछ भी डाउट और कंफ्यूजन रह गया है तो आप कमेंट कीजिएगा। और हाँ, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि हमें भी थोड़ी सी मोटिवेशन मिले। इसके साथ ही मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।